Hello everyone, welcome to ScoreShala. आज हम देखने जा रहे हैं class 9 geography का chapter physical features of India, और आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है theory of plate tectonic. जैसे कि इस चैप्टर के इंट्रोडक्शन में हमने ये देखा था कि सर ये जो इंडिया का फॉर्मेशन है ना, इंडिया का फॉर्मेशन कैसे हुआ है, तो सर इंडिया का फॉर्मेशन हुआ है एक पेनिनसुलर लैंड से। पहले एक ही ऐसा लैंडमास हुआ करता था, धीरे धीरे ये जो लैंडमास है ना वो इस एशियन कंटिनेंट से टकरा जाता है और फिर सर फॉर्मेशन हो जाता है यहाँ पे माउंटेन्स का। तो हम ये समझ सकते हैं कि सर ऐसा कोई फोर्स रहा होगा जो जिस ओवरऑल इस प्रोसेस के लिए जो जिम्मेदार था। तो ऐसे में सर ये फोर्स जो था वो था सर plate tectonics का। मतलब जो सर ये जो प्लेट्स होती है, इन प्लेट्स का जो मूवमेंट होता है ना, इसके कारण ही क्या हुआ है, इंडियन लैंडमास जो है, जो पहले एशियन कंटिनेंट का पार्ट नहीं हुआ करता, तो वो धीरे धीरे अपनी पोजीशन से खिसकता हुआ खिसकता हुआ कहाँ पहुंच जाता है, एशियन कंटिनेंट के पास पहुंच जाता है और वहां पे जाके इससे कोलाइड कर जाता है। तो ऐसे में हम ये समझ सकते हैं कि सर जो प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी है ना, वो हमारे लिए समझना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाती है। क्यों? क्योंकि अब हम डिस्कस करने वाले हैं आगे इंडिया के फिजिकल फीचर्स को, जिसमें हम पहली जो स्टार्टिंग है, जो शुरुआत है, वो हम करेंगे हिमालय से। हिमालय से क्यों शुरुआत करेंगे? क्योंकि वो अभी रिसेंटली ही फॉर्म हुए हैं, अभी कुछ साल पहले ही वो फॉर्म हुए हैं। जब हम बात करें कुछ सालों की, मतलब है सर बिलियंस ईयर्स अगो। जब हम बात करते हैं अर्थ की, तो अर्थ के कंपेयर में वो अभी रिसेंटली ही बने हैं। तो हम ये समझ सकते हैं कि सर जो ये प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी है ना, प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है इंडियन सब कॉन्टिनेंट के लिए, क्योंकि सर ये हमें बताती है। अब जब प्लेट टेक्टोनिक की ही हम बात करते हैं तो सर प्लेट टेक्टोनिक के लिए बात करने टाइम हम ये समझ सकते हैं कि हिमालयाज की बात करना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है, जिसकी बात हम आगे करने वाले हैं। Plate tectonics is the theory that earth's outer shell is divided into several plates that glide over the mantle, the rocky inner layer above the core. अब हम बात कर लेते हैं कि सर ये प्लेट्स होती क्या है, प्लेट टेक्टोनिक होता क्या है। तो हमारा ये मानना है कि सर ये क्या है, ये कौन है सर, ये है अर्थ। अब अर्थ के है ना बीच में ये क्या है, ये मेंटल है, ये उसका कोर है। अब इस कोर के ऊपर क्या है ना सर, कई सारी लेयर्स है और इन लेयर्स में सबसे जो इंपॉर्टेंट जो अभी हमारे लिए है वो है प्लेट्स। तो क्या है ना, इंडिया का या हम बात कर ले पूरे अर्थ का जो है ना ओवर ओवर सरफेस है ना, उसके नीचे है ना कई सारी क्या है प्लेट्स है। अब ये प्लेट्स का क्या काम है, ये प्लेट्स का यही काम है कि सर पूरा का पूरा जो लैंड मास है वो बियर कौन कर रखी है, ये प्लेट्स ही कर रखी है। अब ऐसे में हम ये समझ सकते हैं कि अगर इस लैंड मास में कोई भी चेंज आएगा, इस लैंड पे कोई भी चेंज आएगा, तो वो किसके कारण होगा, वो सिर्फ और सिर्फ इन प्लेट्स के कारण ही होगा। तो चलो देखते हैं इनके बारे में आगे। The rocky inner layer above the core, तो कोर के ऊपर क्या होती है, रॉकी इनर लेयर होती है और ये प्लेट्स उसके ऊपर ही फॉर्म हो जाती है। The plates act like a hard and rigid shell compare to the earth mantle. जब हम बात करते हैं अर्थ के मेंटल की, तो अर्थ का जो मेंटल है ना, वहां पे टेम्परेचर बहुत ज्यादा है। टेम्परेचर ज्यादा होने के कारण वहां पे जो रॉक्स होती है ना, वो भी लिक्विड फॉर्म में होती है। क्यों होती है? क्योंकि वहां का टेम्परेचर बहुत ज्यादा है। पर जब हम बात करते हैं इन प्लेट्स की, तो ये प्लेट्स कैसी होती है, बहुत ज्यादा हार्ड होती है, बहुत ही ज्यादा रिजिड होती है। क्यों होती है? क्योंकि ये धीरे धीरे अर्थ के मेंटल का जो टेम्परेचर है उससे बाहर निकलती जाती है। बाहर निकलने के कारण क्या होता है, धीरे धीरे इनका टेम्परेचर डाउन हो जाता है और टेम्परेचर डाउन होने के कारण ये हार्ड हो जाती है, रिजिड हो जाती है। अब हम देखते हैं आगे, this strong outer layer is called the lithosphere, और इसी को ही क्या कहा जाता है, लेथोस्फीयर कहा जाता है। ये जो अभी हमने plate tectonics देखी, प्लेट टेक्टोनिक तो एक थ्योरी है कि ऐसा होता है, ऐसा हुआ होगा, और ये जो पूरा का पूरा जो ये है ना लेयर है ना, उसे हम क्या कह देते हैं, उसे हम लेथोस्फीयर कह देते हैं। लेथोस्फीयर हमें कहाँ देखने को मिलता है, ये हमें ये जो मेंटल है ना इसके बाहर हमें ये जो आउटर लेयर है ना उसे में देखने को मिलता है। तो सर लेथोस्फीयर जो है ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है जो कौन कंसिस्ट करता है, जो ओवरऑल जो plate tectonics जो है, ये जो प्लेट्स है वो कंसिस्ट करता है। अब हम आगे देख लेते हैं, ये कुछ फॉर्मेशन हमें दिखते जा रहे हैं। ये क्या है सर, ये है सबडक्शन है, ये है लेटरल स्लाइडिंग है और ये है स्प्रेडिंग है। तो सर इन सब में अंतर क्या है, इन सब में डिफरेंसेस क्या है, देखते हैं देखते हैं। The earth lithosphere is composed of seven और eight major plates and many minor plates. जब हम बात करते हैं अर्थ के लेथोस्फीयर की, अब ये समझ में आ रहा है कि पहले हम बात कर रहे थे अर्थ की, अर्थ का ये कोर है, मेंटल है, और मेंटल के बाहर क्या है, एक प्लेट है, एक आउटर लेयर है। उस आउटर लेयर को ही हम क्या कहते हैं, लेथोस्फीयर कहते हैं। मेंटल के बाहर जितना भी उसको हम क्या कह पा रहे हैं, लेथोस्फीयर कह पा रहे हैं, जहां तक हमें ये प्लेट्स हमें देखने को मिलती है। अब ये जो लेथोस्फीयर है ना, इस ये जो लेथोस्फीयर है ये कंसिस्ट करता है सेवन और एट मेजर प्लेट्स को। तो इस लेथोस्फीयर के अंदर जब अर्थ इतना बड़ा है, जब इतने सारे हमारे पास कंटिनेंट्स है, तो हम ये समझ सकते हैं कि सर जो प्लेट्स है वो भी हमारे पास बहुत ज्यादा होगी। तो ऐसे में हमारे पास कितनी प्लेट्स है, लगभग लगभग seven to eight major plates है, और साथ ही साथ मैनी माइनर प्लेट्स है, और साथ ही साथ कई सारी छोटी प्लेट्स भी हमें देखने को मिलती है। The lithosphere is a rigid outermost shell of earth and, and is broken up into the tectonic plates. और सर ये जो tectonic plates है, ये जो प्लेट्स है ना, वो जगह जगह से क्या हो रखी है, ब्रेक हो रखी है। अब हम ये देख लेते हैं कि आखिर ब्रेक क्यों होती है। तो सर हम ये समझ सकते हैं कि जो अर्थ है उसका जो एकदम सेंटर वाला पार्ट है, जो मेंटल है ना, मेंटल बहुत ज्यादा गर्म है, बहुत ज्यादा उसका टेम्परेचर है। अब जब टेम्परेचर ज्यादा होता है, जब ओवरऑल सिस्टम है ना बहुत ज्यादा गर्म हो जाता है, तो सर उसमें क्या निकलती है, हीट निकलती है, एनर्जी निकलती है। एनर्जी क्या करती है ना, अपने से ऊपर वाला जो भी सब्सटेंस होता है, मटेरियल होता है, उसको ऊपर की साइड वो पुश करती है। जब वो ऊपर की साइड उसे पुश करेगी तो क्या होगा ना, जो ये प्लेट्स है ना वो ऐसे ऐसे हिलने लग जाती है। वही ये इन पिक्चर्स में दिख रहा है, कुछ ऐसा ही हो रहा है। ये जो प्लेट्स है ना, ये ऊपर से इनके ऊपर प्रेशर पड़ने के कारण ये हिल जाती है, ये हिलती रहती है। तो सर इसे ही तो हम टेक्टोनिक कहते हैं, क्योंकि अब इनमें टेक्स आने वाले हैं। When this plates meets, their relative motion determines the type of boundary like the convergent, divergent and transform. तो अब हम बात कर लेते हैं, जब ये प्लेट्स एक दूसरे तो मिलती है, ये एक दूसरे के रिलेशन में आती है, एक दूसरे को टच करती है ना, तब है ना कई सारी बाउंड्रीज हमें देखने को मिलती है। एक होती है कन्वर्जेंट, एक होती है डाइवर्जेंट और एक होती है ट्रांसफॉर्म। तो ऐसे में हमें कुछ ऐसी प्लेट्स की क्या मिल चुके हैं, रिलेशन दिख चुके हैं। अब एक बार हम है ना उसके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं कि सर आखिर ये क्या था।
सबडक्शन क्या होता है? सबडक्शन का मतलब होता है कि जो प्लेट्स है, अभी हमने क्या देखा, टू प्लेट्स हमें देखने को मिलती है, वैसे कितनी, सेवन प्लेट्स हैं। तो जहां पे ये प्लेट्स आपस में क्या कर रही होगी, मिल रही होगी, जो इनका मीटिंग पॉइंट होगा ना, जैसे कि अभी हम ये मीटिंग पॉइंट देख पा रहे हैं, ये टू प्लेट्स है, सेवन प्लेट्स है, जिसमें से ये टू है। अब ये जो टू प्लेट्स है, जो इनका मीटिंग पॉइंट है ना, अब यहाँ पे आके अगर वो प्रेशर के कारण एक दूसरे के अंदर जाती जा रही है, जाती जा रही है, तो इसे हम क्या कहते हैं, सबडक्शन कहते हैं। जब हम बात करते हैं इसकी लेटरल स्लाइडिंग की, लेटरल स्लाइडिंग का मतलब है कि सर ये क्या है, टू प्लेट्स है। अब ये जो टू प्लेट्स है ना, ये क्या करती जा रही है, एक दूसरे के आगे या पीछे जाती जा रही है, इसीलिए इसे क्या कहा है, लेटरल स्लाइडिंग कहा गया है। ओके, फिर हम देखते हैं स्प्रेडिंग। स्प्रेडिंग के अंदर जो दोनों जो प्लेट्स होगी ना, वो एक दूसरे के अंदर घुसने का ट्राई करती रहेगी कि सर मुझे क्या करना है कि मुझे इसको दबाना है, ये वाली प्लेट क्या कहेगी कि मुझे इसको दबाना है, दोनों आपस में क्या करेगी, स्प्रेडिंग करेगी। तो ऐसे में हमें ये समझ में आ चुका है कि सर ये प्लेट्स होती है, प्लेट्स क्या करती है, मूवमेंट करती है। टेक्टोनिक्स जो थ्योरी है वो अभी हम समझ चुके हैं। Volcanic activity, earthquakes, mountain building and the oceanic trench formation occur along this plate boundaries. जब हम बात करते हैं वॉल्केनिक एक्टिविटीज की, अर्थक्वेक्स की, माउंटेन बिल्डिंग की, साथ ही साथ ओशियनिक जो ट्रेंचेस होती है ना, जैसे मरियाना ट्रेंच है, तो सर इन सभी का जो फॉर्मेशन जो होता है वो कहाँ होता है, इन सभी का फॉर्मेशन प्लेट बाउंड्रीज पे होता है। अब हम बात कर लेते हैं कि सर इंडिया के पास कहीं वॉल्केनोज क्यों नहीं है। कभी देखा इंडिया के अंदर कभी भी कोई वॉल्केनोज की हम न्यूज नहीं सुनते कि इंडिया के पास किसी तरीके का वॉल्केनो है। वॉल्केनो है, इंडिया के पास वॉल्केनो है। हमेशा याद रखना कि ऐसा नहीं है कि इंडिया के पास किसी भी तरीके के वॉल्केनोज नहीं है। हाँ, वो जरूर है कि सर वो इंडिया के आइलैंड्स के पास है। अब आपका ये काम है कि आप हमें ये बताओगे कि सर वो आइलैंड्स कौन से हैं जहां पे इंडिया के पास हमें वॉल्केनोज देखने को मिलते हैं। अब हम बात कर लेते हैं सर इन वॉल्केनोज की। तो सर ये जितनी भी वॉल्केनोज एक्टिविटीज होती है, अर्थक्वेक्स होते हैं, ये किसके कारण होते हैं, ये प्लेट बाउंड्रीज के कारण होते हैं। अभी हम बात कर रहे थे ना कि सर ये जो वॉल्केन जो वॉल्केनोस होते हैं वो हमें कहाँ देखने को मिलते हैं, इंडिया में क्यों नहीं देखने को मिलते? क्योंकि सर जब हम बात करते हैं प्लेट्स की तो सर इंडिया यहाँ आता है। ओके, इंडिया कहाँ आता है, यहाँ लाई करता है साउथ ईस्ट एशिया। मतलब अगर आपको समझना ही है अगर वोल्केनोस को तो ये देखो ये क्या है, ये है एशियन कंटिनेंट। यहाँ कौन है, यहाँ है इंडिया। ओके, अब जो एक मेजर जो प्लेट आ रही है ना वो यहाँ से लगभग लगभग यहाँ तक चलती है, जिसके कारण क्या है ना इंडिया जो है ना, इंडिया बहुत ज्यादा सिक्योर है। यहाँ पे हमें कुछ ज्यादा है ना देखने को नहीं मिलते वॉल्केनोस। क्यों नहीं मिलते? क्योंकि यहाँ पे जो प्लेट्स है ना वो ज्यादा इतनी है नहीं, और जो प्लेट्स है ना उसके ऊपर ही हम लाए करते हैं। पर जब हम थोड़ा आगे चलते हैं, जब हम है ना थोड़ा जावा की तरफ, इंडोनेशिया की तरफ चलते हैं, पैसिफिक की तरफ चलते हैं ना, तो हम ये देखते हैं कि सर वहां पे बहुत सारे वॉल्केनोस हैं। तो सर वहां पे वॉल्केनोस क्यों हैं? क्योंकि वहां पे है ना मीटिंग पॉइंट है किसका, एक ये पैसिफिक ओशन है, पैसिफिक ओशन के पास कई सारे मीटिंग पॉइंट्स है किसके, हमारी प्लेट्स के। पर जो इंडिया है ना, इंडिया की एक ऐसी लोकेशन है जहां पे जो प्लेट है, प्लेट के ऊपर क्या है, इंडिया है। तो सर जो प्लेट की बाउंड्रीज होती है वहां पे हमें वॉल्केनोस देखते देखने को मिलते हैं, पर जो इंडिया है वो किसके ऊपर है, वो प्लेट्स के ऊपर है। तो सर हमें ऐसी कोई वॉल्केनिक एक्टिविटीज, मेजर जो वॉल्केनिक एक्टिविटीज जो होती है वो इंडिया में हमें देखने को नहीं मिलती है। Plate tectonics affects humans in several important ways. तो सर ये जो plate tectonics होते हैं ना, जो अभी हमने देखा सबडक्शन हो रहा था, लेटरल स्लाइडिंग हो रहा था, ये ह्यूमंस को है ना कुछ सेवर, सेवरल इंपॉर्टेंट वेज के अंदर क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं। हम बात करते हैं इट कॉजेज अर्थक्वेक्स। तो सर इसके कारण क्या आते हैं, अर्थक्वेक्स आते हैं। जो प्लेट टेक्टोनिक हो रही है, आप ये समझ सकते हो सारा का सारा लैंडमास ही किनके ऊपर है, इन प्लेट्स के ऊपर है। अगर ऐसे में इनके ऊपर मूवमेंट होती तो ऊपर जो इनके लैंडमास है वो तो थोड़ा ना थोड़ा हिलेगा ही ना। तो सर हिलने का क्या मतलब है, सर वहां पे क्या आ रहा है, अर्थक्वेक आ रहा है। इट कॉज वॉल्केनिज्म। तो सर वहां पे क्या देखने को मिलता है, वॉल्केनिज्म भी देखने को मिलते हैं। It induce recycling of elements with the biosphere and the between the gasosphere and biosphere. तो सर ये क्या करते हैं, रिसाइकलिंग करते हैं एलिमेंट्स की, क्योंकि सर जो बायोस्फीयर है और जो जियोस्फीयर है ना उसके बीच में है ना हमें जगह कहाँ देखने को मिलती है, इन प्लेट्स के कारण, जो इन प्लेट्स के कारण जो फॉर्मेशन होता है ना ट्रेंचेस का, वॉल्केनोस का, वहीं तो हमें ये जगह देखने को मिलती है। इट कॉजेज माउंटेन बिल्डिंग, और साथ ही साथ जो हमारे plate tectonics है ना इसके कारण क्या होते हैं, माउंटेन्स भी बिल्ड हो जाते हैं। तो बच्चों आज के इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए ScoreShala के यूट्यूब चैनल को और जुड़े रहिए ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। Thank you.